Paneer kofta बनाने के लिए हमने लिया है 1 cup grated पनीर। इसमें ऐड करेंगे आधा बड़ा चम्मच मैदा। साथ ही में हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करके हम लगभग दो से तीन मिनट तक इसे मसल मसल के अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। अब हम इसमें से लेंगे थोड़ा सा पनीर, इसको अच्छे से गोल करेंगे। उसके बाद हम इसमें स्टफ़ करेंगे थोड़े से काजू। आप चाहें तो काजू स्टफ़ करना स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसको कोफ्ते का शेप दे देंगे। हम इसे लंबा शेप दे रहे हैं, ऐसे ही हम सारे कोफ्ते तैयार कर लेंगे।
अब हम तेल को मीडियम हीट कर लेंगे और इसमें कोफ्ते डालकर इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे।
हमने सारे कोफ्ते फ्राई कर लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई में लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल को हम हल्का गरम कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार अनियंस। मैंने चार मीडियम साइज़ के Onion लिए हैं जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया था। अब हम साथ में इसमें ऐड करेंगे लगभग आठ से दस काजू। अब हम इसको लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पे डेढ़ से दो मिनट तक प्याज सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। हमें प्याज का कलर ज़्यादा बदलने नहीं देना है, बस इसे सॉफ्ट करना है।
प्याज सॉफ्ट होने के बाद हम इसे कवर कर देंगे
और लगभग हाफ मिनट के लिए लो फ्लेम पे और पका लेंगे। इसके बाद हम इसको खोलेंगे, गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे ठंडा होने रख देंगे। जब प्याज अच्छे से ठंडे हो जाएंगे हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे। इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच दूध और इसकी स्मूथ प्योरी तैयार कर लेंगे। अब हम प्याज की प्योरी को कढ़ाई में डालेंगे। इसको लगातार चलाते हुए लगभग पंद्रह से बीस सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा कप दूध और दूध को बॉयल आने तक पकाएंगे। दूध में बॉयल आने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam masala, एक चौथाई छोटा चम्मच भुना जीरा का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच दालचीनी का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लौंग का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच छोटी इलायची का पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग आधा मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप ताज़ी मलाई या Fresh cream. इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी और साथ ही में अपने फ्राई किए हुए कोफ्ते। इनको डाल के हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधे मिनट तक पकाएंगे और उसके बाद करेंगे इसे सर्व। तो तैयार है हमारे यमी यमी पनीर कोफ्ते।